नज़ला जुकाम होना, कॉमन कफ कोल्ड होना, कई ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको बहुत दिनों से प्रॉब्लम है, क्रॉनिक प्रॉब्लम है और ये मरीज़ ऐसे मरीज़ हैं जो काफ़ी सारी दवाइयाँ खा के आ चुके हैं। सेट्रिजिन है या फिर एलेग्रा है या काफ़ी सारी ऐसी दवाइयाँ जो एंटी एलर्जिक हैं या कई ऐसी स्टेरॉइड्स हैं जो पेशेंट खा के आ चुके हैं, लेकिन पेशेंट को रिलीफ नहीं मिल रहा है और पेशेंट चाहते हैं कि कुछ नेचुरल मिले, कुछ ऐसी चीज़ मिले जिसके साइड इफ़ेक्ट्स कम हो, कुछ ऐसी मेडिसिन्स मिले जिसके साइड इफ़ेक्ट्स कम हो और उनसे हम अपने बीमारी को, एलर्जीज़ को ठीक कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को एक ऐसी मेडिसिन बताऊंगा जो किसी भी तरह की एलर्जी में आप ले सकते हैं, चाहे वो त्वचा की एलर्जी हो, चाहे वो रेस्पिरेटरी से रिलेटेड एलर्जी हो, चाहे मरीज को एक्यूट Rhinitis हो, नज़ला जुकाम हो, आँखों में पानी बहुत ज़्यादा आता हो, रनी नोज़ हो, नाक से पानी बहता हो, या ऐसे मरीज़ जिनको कंजस्टेड नोज़ हो, तो काफ़ी सारी ऐसी बीमारियां जो एलर्जी से रिलेटेड होती हैं उन सभी में इस दवाई का हम उपयोग कर सकते हैं। साथ ही उसके साथ एक और ऐसी मेडिसिन शेयर करूंगा जिसे आप साथ में लेंगे। अगर पहली मेडिसिन के साथ में दूसरी मेडिसिन आप लेते हैं तो आपकी किसी भी तरह की एलर्जी जो है वो ठीक हो सकती है और आप परमानेंटली ठीक हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि एलर्जीज होती क्या है और एलर्जी को अगर हम थोड़ा सा समझ लें, थोड़ा सा फोकस करें, साइंटिफिकली अगर हम समझें तो बहुत सी छोटी चीज़ है, ये कोई बड़ी बीमारी नहीं है, इससे कोई बड़ी बीमारी आपको नहीं होगी। या कहें कि अगर जिन मरीज़ों को एलर्जीज है, जिनको नोज से रिलेटेड एलर्जी है, जिनको स्किन त्वचा से रिलेटेड एलर्जी है, तो क्या वो पेशेंट्स आगे चल के कई कॉम्प्लिकेटेड बना सकते हैं। कई ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको कॉम्प्लिकेशंस बन जाते हैं, तो क्या-क्या ऐसे कॉम्प्लिकेशंस बन सकते हैं एलर्जीज की वजह से और क्या बड़ी बीमारियों में ये कन्वर्ट हो सकता है। तो सिंपली सबसे पहले ये समझिए, एलर्जीज कोई बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन अगर इसे हम ट्रीट न करें या इसका अगर हम प्रिवेंशन न करें, इसके लिए कोई मेडिसिन अगर नहीं लें, इसे ठीक करने का अगर तरीका न सोचें, तो आपको ये प्रॉब्लम्स थोड़ी बहुत समस्याएं हो सकती है, जैसे कि लंबे समय से हेडेक होने की समस्या या हेडेक टेंडेंसी आपको हो सकती है। कभी भी आपको अगर कोई दिक्कत होगी तो सिर में दर्द आपको होना स्टार्ट हो जाएगा। दूसरा, आपको नेजल पॉलिप हो सकता है जो कि नाक के अंदर होता है। कई ऐसे मरीज होते हैं जिनको साइनस की प्रॉब्लम हो सकती है, साइनस हो सकता है। कई ऐसे मरीज होते हैं जिनको अस्थमा की प्रॉब्लम हो सकती है और ब्रोंकाइटिस की समस्या देखने को मिल सकती है। तो अगर आप इसे ट्रीट नहीं करेंगे, लंबे समय से अगर आपको एलर्जीज है, लंबे समय से अगर आपको ये प्रॉब्लम्स है, तो आपको इन चीज़ों से बचना चाहिए और अपना प्रिवेंशन प्रॉपर तरीके से करना चाहिए। तो ये बीमारियों को अगर आप नहीं अपनी बॉडी में एंटर करने देना चाह रहे हैं तो आपको एलर्जी से बचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो एलर्जीज है क्या? देखिए, कोई भी ऐसी चीज़ जो हमारे शरीर के अंदर जा रही है और हमारा शरीर जो है उसके अंदर जाने पर हाइपर एक्टिव हो रहा है या फिर हाइपर सेंसिटिव है, यानी कि एक कॉमन सी एक एग्जांपल से समझिएगा कि अगर मान के चलिए मैं कमरे में बैठा हूँ और कमरे में अगर डस्ट आ रही है या कमरे में अगर धूल आ रही है या एनिमल पेट्स है के हेयर्स हैं या फिर कई ऐसे चीज़ें हैं, फ्यूम्स है, स्मेल है, तो वो जब मेरे नोज़ के अंदर जाएगी, नोज़ के अंदर जाएगी तो ऐसी सिचुएशन में हमारा शरीर उसके अगेंस्ट रिएक्ट करेगा। आपने देखा होगा कि जब भी हम प्याज काटते हैं तो हमारी आंखों से आंसू निकलते हैं। क्यों? क्योंकि जो उसका केमिकल था, जो उसकी फ्यूम्स थी, वो हमारी आंखों के अंदर गई और हमारी आंखें रिएक्ट करना स्टार्ट कर दिया। इसी प्रकार से हमारी बॉडी किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए सेंसिटिव हो जाए, हाइपर सेंसिटिविटी दिखाने लगे, उसे हम एलर्जी की कैटेगरी में रख देते हैं। ऐसे एक एग्जाम्पल से और समझिएगा कि अगर आपको किसी मेडिसिन से रिएक्शन है, अगर आपको कोई मेडिसिन सूट नहीं करती है, तो आपने देखा होगा कि स्किन पर कई बार आपने कोई क्रीम लगाई या चेहरे पर आपने कोई क्रीम लगाई तो आपको क्रीम लगाने से और ज़्यादा फोड़े फुंसी होने लगे, पिंपल्स होने लगे, कई और बीमारियां स्टार्ट होने लगी, तो आपकी बॉडी उसे सूटेबल नहीं कर रही है, इसलिए वो सेंसिटिव है, हाइपर सेंसिटिव है, ठीक है। तो वो एक कैटेगरी चली जाएगी एलर्जीज की में, राइट। तो एलर्जी को समझना बहुत ही सिंपल है। कोई भी चीज़ के अगेंस्ट हमारी बॉडी अगर प्रतिक्रिया कर रही है, रिएक्शन रिएक्शन कर रही है, रिएक्ट कर रही है, इसे हम एलर्जी कह देते हैं, राइट। अब एलर्जी किन किन कारणों से आपको हो सकती है उसे समझना ज़रूरी है, क्योंकि एलर्जी कई ऐसे बेसिक रीजंस होते हैं, कई ऐसे कॉमन रीजंस होते हैं जो अगर आप अपनी लाइफ में थोड़ा बदलाव करें, चेंजेस करें, तो आप अपनी एलर्जीज़ की प्रॉब्लम्स को बिना मेडिसिन के भी ठीक कर सकते हैं, किसी मेडिसिन की ज़रूरत भी नहीं हो सकती है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या कॉमन रीज़न हो सकते हैं? सबसे पहला होता है एक्यूट राइनाइटिस के लिए या स्किन एलर्जीज़ के लिए, या फिर कहें कि आपको रेस्पिरेटरी से एलर्जीज़ के लिए, स्पेशली जिनको जुकाम, खांसी, कॉमन Cold हो रहा है, ऐसी सिचुएशन में कई ऐसे मरीज़ होते हैं जिनको वेदर चेंज होने पर होता है। जैसे अभी बहुत ज़्यादा धूप पड़ रही थी, गर्मियाँ पड़ रही थी और अभी एकदम से थोड़ा थोड़ा ठंडा ठंडा मौसम हो रहा है, तो ये एक ऐसा टाइम है जहाँ पर आप एक सीज़न से दूसरे सीज़न में कन्वर्ट हो रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में जुकाम, खांसी होना, बलगम आना, ये कॉमन बात होती है। तो ये एक एलर्जीज हो सकती है। अगर आप इसे लंबे समय तक, अगर आपको ये प्रॉब्लम है कि हर सीज़न में होता है, आपको हर दो महीने में, तीन दिन, तीन महीने में ऐसी प्रॉब्लम होती है, तो ये एलर्जी हो सकती है, एक्यूट राइनाइटिस हो सकता है, ये साइनस की प्रॉब्लम हो सकती है, पीएनडी जो पोस्ट नेजल ड्रॉप होता है, पोस्ट नेजल डिस्चार्ज होता है, वो हो सकता है, ठीक है। तो ये सीजनल हो सकता है, सीजन चेंज होगा, वेदर चेंज होगा, उसके वजह से हो सकता है। दूसरा ये फ्यूम्स से हो सकता है, जैसे धुआं है, केमिकल्स है, केमिकल स्मेल्स है। कई बार आपने देखा होगा कुछ बन रहा है या आ, किसी चीज़ की स्मेल आ रही है तो उसकी वजह से आपको छींकें आना स्टार्ट हो जाती है। कई लोगों को खाने पीने की चीज़ों से एलर्जीज हो जाती है, उनको उल्टी होने लगती है या फिर उस मरीज़ को छींकें हो सकती है या उस मरीज़ को घुटन टाइप की हो सकती है। कई मरीज़ों को नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, आँखों से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, जैसे अंडा है या स्पेसिफिक कोई चीज़ खाने से, बैंगन खाया या किसी मरीज़ ने कोई ऐसी चीज़ खाई, पपाया खाया, एप्पल खाया, तो ऐसी कई ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको खाने से कोई पेशेंट पर्टिकुलर सेंसिटिव होता है किसी चीज़ के लिए, तो उसे खाने से भी उस मरीज़ को ये प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा जो एनिमल्स हेयर्स होते हैं, पेट्स हेयर्स होते हैं, आपने देखा होगा घरों में कई ऐसे पालतू जानवर होते हैं, उनकी वजह से जो दस लोग हैं दस में से किसी एक को हो सकता है कि एलर्जीज हो, तो ऐसी सिचुएशन हो सकती है। इसके अलावा कई ऐसे केमिकल्स आते हैं, कॉस्मेटिक ऐसी चीज़ें आती हैं जिनकी वजह से आपको एलर्जीज हो जाती है, स्किन की एलर्जी हो जाती है और नोज़ से रिलेटेड एलर्जी हो जाती है। तो ये काफ़ी सारे ऐसे रीज़न हैं, कई ऐसी मेडिसिन हैं, ड्रग्स हैं जिनकी वजह से आपको एलर्जीज हो जाती है और आप ठीक नहीं हो पाते हैं। क्या करें ऐसी सिचुएशन से निकलने के लिए, बाहर निकले जाए तो कैसे निकला जाए और नेचुरल तरीके से कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं हो और मेडिसिन बहुत स्पेसिफिक हो। तो सबसे पहली मेडिसिन है इन चीज़ों को ठीक करने के लिए हिस्टामिनम। हिस्टामिनम बेस्ट मेडिसिन है, 200 पोटेंसी में आप लीजिएगा। दो ड्रॉप्स केवल एक बार आपको टंग पर डालनी है और इसे डेली यूज करें, 10 से 15 दिन के लिए आप इसे उपयोग करें और करीबन करीबन एक आध महीने तक आप इसे उपयोग करेंगे तो आपकी जितनी भी प्रकार की एलर्जियां हैं, कहें कि सेंसिटिविटी जो पर्टिकुलर चीज़ से है वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी, ठीक हो जाएंगे आप और प्रॉपर तरीके से आपकी एलर्जी ठीक हो सकती है। हिस्टामिनम मैं आपको नाम फिर से बता रहा हूँ, हिस्टामिनम 200, दो ड्रॉप्स डायरेक्ट टंग पर आपको डालनी है और केवल एक बार सुबह सुबह केवल आपको एक बार लेनी है। और एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, होम्योपैथी मेडिसिन खाने का सबसे बेस्ट तरीका होता है एम्प्टी स्टमक, यानी खाली पेट अगर आप लेते हैं तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे और बेहतरीन आप तरीके से आप अपनी बीमारी को ठीक कर सकते हैं। तो हिस्टामिनम 200 पोटेंसी ले सकते हैं, सभी प्रकार की एलर्जी के लिए मेडिसिन बेस्ट होता है। इसके साथ में दूसरा मेडिसिन होता है पोथोज। पोथोज क्यू मेडिसिन जो मेडिसिन है, इसकी 10 बूंदें आधे कप पानी में, पानी बिल्कुल अच्छा होना चाहिए। अगर आप गुनगुना पानी करके गर्म करके उसे ठंडा कर लें, आधा कप पानी उसमें 10 ड्रॉप्स डालें और दिन में 3 बार आप ले सकते हैं, सुबह दोपहर एंड शाम को आप ले सकते हैं। बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन है एलर्जी के लिए। और दूसरा, जिन मरीजों को इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जो स्टीरॉइड्स लेने के बाद में जिनकी इम्यून सिस्टम कम हो जाता है, वीक हो जाता है, तो ऐसे मरीजों का इम्यून सिस्टम भी ये बूस्ट करता है, जिससे कि आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है और आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है, जो बीमारियों से लड़ने की क्षमता होती है, वो बढ़ने के वजह से आपको एलर्जीज या कई अन्य बीमारियों से हमारी ये मेडिसिन आपको बचाती है। तो पोथोस क्यू में मदर टिंचर फॉर्म में आपको लेना है। दस दस बूंदें आप दिन में तीन बार आधे कप पानी मिला करके पी सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ दूसरी मेडिसिन है, यानी कि थर्ड नंबर पर जो मेडिसिन है साबाडिला। साबाडिला मेडिसिन बहुत स्पेसिफिक है। जिन मरीजों को रनी नोज होता है, आंखों से पानी आता है, गले में ऐसा लगता है कुछ अटका सा है, ग्लोबस स्टेरिकस जैसे प्रॉब्लम है और हेडेक रहता है। जब हेडेक उसका स्पेसिफिक होता है, हेडेक मरीज को कब होगा? जब वो स्टडी कर रहा है या जब वो किसी चीज़ पर कंसंट्रेटेड कर रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में उसको हेडेक होगा। तो इस सिचुएशन में आपको साबाडिल्ला थर्टी पोटेंसी में दो ड्रॉप्स केवल टंग पर आपको डाल लेनी है। तीन बार आप इसे ले सकते हैं, दो दो ड्रॉप्स सुबह दोपहर शाम को ले सकते हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। और अपनी एलर्जीज से रिलेटेड प्रॉब्लम्स जिनको है, जिनको नोज से पानी आ रहा है, आंखों से पानी आ रहा है, या कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको काफ़ी सारी क्रॉनिक प्रॉब्लम्स होती है, तो साबाडिल्ला से आप ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा आर्सेनिक एल्बम, आर्सेनिक एल्बम में क्या होता है कि पेशेंट को नोज़ के अंदर बर्निंग होगा, उसको बर्निंग सेंसेशन होगा, तो आर्सेनिक एल्बम आप ले सकते हैं। फ्लू में बहुत अच्छा उपयोग करती है, फीवर में बहुत अच्छा उपयोग करती है आर्सेनिक एल्बम। जिन मरीजों को जुकाम, खांसी, कॉमन कफ कोल्ड रहता है, फीजिंग साउंड्स उनको आता है, रात में उनकी कंप्लेंट्स बढ़ जाती है, कफ बहुत ज़्यादा होता है, तो ऐसी सिचुएशन में आप आर्सेनिक ले सकते हैं। आर्सेनिक थर्टी पोटेंसी में दो ड्रॉप्स केवल एक बार आपको दिन में लेनी होती है। इसके अलावा एलियम सीपा, एलियम सीपा में क्या होता है, एलियम सीपा का जो मरीज होगा उस मरीज को एक्रिड डिस्चार्ज होता है, यानी कि जहाँ जहाँ से डिस्चार्ज होगा उसको एक्रिड होगा, जलन होना स्टार्ट हो जाएगी, एक्रिड टाइप का उसको डिस्चार्ज होता है। ऐसी सिचुएशन में एलियम सीपा बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन आता है। एलियम सीपा थर्टी पोटेंसी में दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम को दो दो ड्रॉप्स आप ले सकते हैं। बहुत ही अच्छे स्पेसिफिक इसके रिजल्ट होते हैं। बर्निंग सेंसेशन होना और बहुत ज़्यादा आंखों से पानी आना, नोज से पानी आना, पानी टपकता ही रहता है, तो एलियम सीपा बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन है। इसके अलावा है नेट्रम म्यूर, जिनको कंजेस्टेड नोज होता है, कंजेस्टेड नोज यानी कि जिनको नोज बंद रहता है और नाक से जब थोड़ा बहुत पानी निकल जाता है तो उसको पानी निकलने के बाद ड्राइनेस उसको हो जाती है। नेट्रम म्यूर बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन है। और जिनको हेडेक रहता है, धूप में निकलने से जिनको थोड़ा बहुत हेडेक स्टार्ट हो जाता है, जरा से भी वो धूप में निकले उनको सिर में दर्द स्टार्ट हो जाएगा, नेट्रम म्यूर थर्टी पोटेंसी दो ड्रॉप्स केवल सुबह सुबह एम्प्टी स्टमक आप ले लीजिएगा, बहुत अच्छे स्पेसिफिक रिजल्ट्स हैं। सात दिन तक आप इस मेडिसिन को यूज करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम्स जो है ठीक हो जाएगी। इस तरीके से आप अपनी एलर्जीज़ की समस्याओं को दूर कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं और अपनी विदाउट साइड इफेक्ट्स मेडिसिन को आप यूज कर सकते हैं। दूसरी चीज़ आपको याद रखना होगा, एलर्जीज़ का कैसे पता लगाएं, तो किसी भी लेबोरेटरीज़ में जाके आईजीई टेस्ट कराते हैं, उसके हेल्प से हमें पता लग जाता है कि किस चीज़ को खाने से आपको एलर्जी है, क्या आपको बंद करना है, क्या चीज़ें आपको नहीं खाना है, किस चीज़ से आपको हाइपर सेंसिटिविटी हो रही है, तो आप इस चीज़ का थोड़ा पता लगाएं। दूसरा, जिन चीज़ों से आपको प्रॉब्लम्स है उससे दूरी बना लें, जैसे कि वेदर चेंज होने पर आपको प्रॉब्लम होती है तो प्रॉपर तरीके से आप कपड़े पहने या फिर आप ऐसे वेदर में न जाएं, ऐसे वेदर चेंज होने पर थोड़ी सी खास आपको पेशकश करनी चाहिए, खास आपको ध्यान रखना चाहिए। दूसरा, जिनको एनिमल से या जिनको एनिमल्स हेयर से प्रॉब्लम है वो एनिमल्स हेयर के पास में न जाएं, एनिमल्स के पास में न जाएं, दूर रहें थोड़ा सा। या ऐसे मरीज जिनको फ्यूम से एलर्जी है, केमिकल से एलर्जी है, खाने पीने की चीज़ों से एलर्जी है, तो उस चीज़ को अवॉइड करें। सिंपल कहने का मतलब ये है कि जिस चीज़ से आपको एलर्जी है उसका पता लगाएं और जिस चीज़ से आपको एलर्जी हो रही है, जो प्रॉब्लम आपको क्रिएट कर रहा है, उस चीज़ से दूरी बना लें, वो सबसे बेस्ट होता है। आई होप कि वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इस तरह की और वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।